हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये जो sbi का cdf है यानी कि Cash deposit form, इस फॉर्म को आप कैसे भर सकते हैं। तो यदि आपको यह फॉर्म भरने नहीं आता तो आज आप यह वीडियो पूरा लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको यह फॉर्म भर के बताऊंगा कि कैसे आप ये form step by step fill कर सकते हैं। तो चलिए आज का यह इंटरेस्टिंग वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको ये जान लेना चाहिए कि यहाँ से आप इस साइड का जो फॉर्म देख रहे हैं ये क्या है, कस्टमर कॉपी है। और यहाँ से जो इस साइड का फॉर्म देख रहे हैं आप, ये क्या है, ब्रांच कॉपी है। ठीक है, मतलब आप जब ये फॉर्म फिल करके बैंक में जमा करेंगे पैसे के साथ तो क्या होगा, वहां बैंक वाले इसको क्या करेंगे, आपको यहाँ से कट करके रिसिप्ट के रूप में आपको देंगे और ये वाला पोर्शन जो देख रहे हैं आप, इसे वहीं बैंक में ही सबमिट कर लिया जाएगा। तो चलिए आज के यह वीडियो में हम इसे फॉर्म को भर लेते हैं। तो इस फॉर्म को भरने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर दिनांक डालना है, जिस डेट को आप पैसे जमा करना चाहते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ आज का दिनांक पच्चीस नौ दो हजार बीस। डेट डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ब्रांच नेम डालना है। आप अपने बैंक का ब्रांच नेम डालेंगे। चलिए मैं अपना ब्रांच नेम डाल लेता हूँ, सूरजपुर। ब्रांच नेम डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर देना है। अकाउंट नंबर चलिए मैं यहाँ पर दे देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं तेरह बॉक्स है, यानी कि अकाउंट नंबर कितने अंक का होता है, ग्यारह अंक का होता है। तो यहाँ पर दो बॉक्स ज्यादा एक्स्ट्रा हो गया है, तो उसके लिए क्या करेंगे, शुरू के दो बॉक्स में जीरो जीरो भर देंगे और उसके बाद आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ से डालना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए मैं अपना अकाउंट नंबर जल्दी से डाल लेता हूँ। यहाँ पर मैं प्राइवेसी के कारण इसे क्रॉस कर देता हूँ कुछ बॉक्स को। आप यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर ओरिजिनल वाला डालेंगे और उसके बाद इसे आप सबमिट करने के लिए सबसे पहले आप इस पूरे फॉर्म को फिल करेंगे। तो आप यहाँ पर अपना नाम डाल दीजिए जो आपके खाते में लिखा हुआ है। तो यहाँ पर अपना नाम डाल देता हूँ मैं। नाम डालने के बाद क्या करेंगे, आप यहाँ पर राशि डालेंगे, ठीक है, यानी कि आप कितना जमा कर रहे हैं। तो चलिए मैं अपना यहाँ पर अमाउंट डाल लेता हूँ। पाँच हजार रुपये मैं जमा करना चाहता हूँ, पाँच हजार जीरो पैसे, ठीक है, पाँच हजार रुपये और जीरो पैसे। और ये वाला बॉक्स को क्या करना है, ब्लैंक छोड़ देना है। ये वाले बॉक्स में मतलब कुल जमा कितना कर रहे हैं हम लोग, पाँच हजार रुपये, ठीक है। पाँच हजार रुपये डालने के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर शब्दों में भी डाल देंगे कि आप कितना जमा करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ शब्दों में पाँच हजार रुपए, ठीक है, मात्र। अब इसके बाद क्या करेंगे, आप यहाँ पर अपना पैन नंबर डालेंगे। तो चलिए मैं अपना पैन नंबर डाल देता हूँ, L M B S forty two thirty one two G. ठीक है, मैं अपना यहाँ पर पैन नंबर डाल दिया। अब क्या करना है, आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह बॉक्स है, तो ग्यारह बॉक्स है तो एक बॉक्स एक्स्ट्रा है, यहाँ पर जीरो डालेंगे और उसके बाद आप अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर मैं क्रॉस कर दे रहा हूँ प्राइवेसी के कारण और यहाँ पर लास्ट का एक अंक डाल दिया। ठीक है, आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद आप यहाँ पर नीचे के किसी भी बॉक्स को छेड़ना नहीं है, आपको ये सब कुछ भी फॉर्म फिल नहीं करना है। यहाँ पर ऑफिशियल यूज के लिए है नीचे वाला। तो आपका ये वाला फॉर्म कंप्लीट हो गया है, भरा गया है। अब क्या करेंगे, आप इधर कस्टमर कॉपी में भरेंगे। कस्टमर कॉपी में भी सेम ऐसे ही भरना है। क्या है, ब्रांच नेम डाल देते हैं। ब्रांच नेम डालने के बाद आप यहाँ पर डेट डाल देंगे। डेट डालने के बाद अपना यहाँ पर अकाउंट नंबर डालेंगे। अकाउंट नंबर डालने के बाद आप यहाँ पर अमाउंट डालेंगे, जो आप अमाउंट यहाँ पर जमा करना चाहते हैं। तो चलिए मैं अपना अमाउंट डाल लेता हूँ। ये वाला बॉक्स को ब्लैंक रखेंगे। अमाउंट डालने के बाद आप यहाँ पर शब्दों में भी डाल देंगे पाँच हजार रुपये मात्र। ठीक है, आप यहाँ पर नीचे क्या है, फॉर ऑफिशियल यूज, मतलब ये कार्यालय कार्य के लिए है। ठीक, तो आप ये वाला नीचे का नहीं भरेंगे। ठीक है, अब इतना भरने के बाद आपको क्या करना है, इसके दूसरे साइड में जाना है। इस पन्ने को जब पलटेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का दिखेगा। ठीक है, ये वाला पेज आपको यहाँ पर क्या करना है, देखिए यहाँ पर आप नोट कीजिए, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो भरा हुआ है, ये एक्चुअली यहाँ भरा होना चाहिए और ये जो मूल्य वर्ग है वो यहाँ होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, लेकिन यदि प्रिंटिंग मिस्टेक है तो कोई बात नहीं, इसी में हम भरेंगे और इसी को हम लोग सबमिट करेंगे। ठीक है, तो क्या करेंगे, मान लो कि मैं दो हज़ार का दो नोट जमा कर रहा हूँ, तो दो हज़ार का दो नोट जमा कर रहा हूँ तो क्या करूँगा, यहाँ पर मूल्य वर्ग में दो डालूंगा, मतलब नोटों की संख्या डाल दूंगा। एक्चुअली ये वाला यहाँ पर डालना चाहिए और ये वाला चीज यहाँ होना चाहिए। ठीक है, तो मैं यहाँ पर नोटों की संख्या डाल दिया दो और क्या कर रहा हूँ, दो हजार का दो नोट डाल दिया, चार हजार हो गया, और पाँच सौ का दो नोट डाल रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर भी दो डाल दूंगा। आप अपने नोटों की संख्या यहाँ पर डालेंगे। ठीक है, तो ये पाँच हजार रुपये मेरा हो गया है। अब यहाँ पर आप रुपए में डाल देंगे तो कितना हो जाएगा रुपए, चार हजार रुपए और यहाँ पर एक हजार रुपये, ठीक है। पाँच सौ का दो एक हजार हो गया और दो हजार का दो नोट मतलब चार हजार रुपये और जीरो जीरो पैसे, ठीक है। इतना भरने के बाद क्या करेंगे आप, ये वाला फॉर्म सबमिट करने के लिए रेडी हो गए हैं। आपको इधर का कुछ भी नहीं छेड़खानी करना है, क्योंकि ये क्या है, चेक के लिए है। यदि आप चेक के थ्रू पैसा जमा करना चाहते हैं तो आप इधर का बॉक्स यूज करेंगे, ठीक है, इधर का फिल करेंगे। लेकिन आपको क्या करना है, नकदी जमा कर रहे हैं तो आप अगर नकदी जमा कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ से इधर वाले बॉक्स को यूज करना है। मतलब यहाँ पर आप नोटों की संख्या डालेंगे, यहाँ पर कितने का नोट है उसके सामने, ठीक है, और यहाँ पर रुपए डाल देंगे। और इसके बाद आप ये वाला जमा पर्ची पैसे के साथ अपने अकाउंट मतलब आप अपने बैंक में जमा कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया, इस वीडियो के माध्यम से आप अपने जमा पर्ची को फिल कर पाए हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके लेटेस्ट वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। वीडियो पूरा अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।